Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
अभी कंसेप्ट का समय हो चुका है, तो मैं कंसेप्ट के लिए बहल साहब को बुलाना चाहूंगा।
अ, इससे पहले मैं अपनी बात रखूं, मैं वोल्टेयर की एक कोटेशन है कि, अ, जो कि I may not agree with you English में है, लेकिन मैं उसका हिंदी में आपको ट्रांसलेट कर देता हूँ कि जो कुछ मैं कहूँगा या जो कुछ आप कहते हैं, हो सकता है मैं उसके साथ एग्री ना करूँ, लेकिन आपके कहने का अधिकार, अ, जिंदा रहे, इसके लिए मैं जीवन भर लड़ाई लड़ता रहूँगा। तो मेरा भी, अ, मेरी भी बात यही है कि बहुत से, अ, जो लोग हैं वो हर एक आदमी की बात को, अ, पसंद करें या ना पसंद करें कि ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन उसके कहने के अधिकार को हम हमेशा जिंदा रखें। यही हमारे संविधान की स्पिरिट है, यही हमारे संविधान की, अ, अ, शिक्षा है। दूसरी है कि भाई मुझे, मैं बाबा साहब का जो मिशन है, जब बाबा साहब की जो लड़ाई है, संघर्ष है, वो इतना लंबा चौड़ा है कि कहाँ से आदमी चालू करे और कहाँ उसको लेके जाए, ये समझ नहीं कई बार आती। लेकिन फिर भी मुझे एक चीज़ की बहुत बड़ी प्रशंसा ये होती है कि भाई बाबा साहब Ambedkar एक, अ, भारतीय यूएसए में पढ़ने के लिए आए और उन्होंने बहुत खुला वातावरण देखा, एक सभ्य समाज देखा, जहां बहुत सारी चीज़ें उनको ऐसे लगी कि यहाँ कोई मुझे, अ, मैं किसी के साथ छू जाऊंगा, किसी के साथ भिड़ जाऊंगा, किसी को दिखाई दे दूंगा और उसका दिन खराब हो जाएगा, जो मेरे साथ लड़ जाएगा, ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है। तो बाबा साहब, श्योरली बाबा साहब Ambedkar के दिमाग में ये आया होगा कि क्या ऐसा, अ, समाज भारत में भी कभी इस्टेब्लिश किया जा सकता है। तो यहाँ से बाबा साहब की सोच विचार की लड़ाई जो है वो चालू होती है। और हम जो बाहर एन आर आईज हैं, जिनके मैं ऊपर ज़्यादा फोकस करके अपनी बात करूंगा, हम जो एन आर आईज हैं, हम इसकी तरफ जरा ध्यान दें कि हम भी भारत को छोड़कर बाहर आए हुए हैं। मेजॉरिटी जो हमारे लोग हैं वो एन आर आईज हैं जो अपने आप की अपनी आर्थिक व्यवस्था को सुधारने के लिए आए हैं। अ, बहुत से स्टूडेंट्स आए थे जो पढ़ने के लिए आए थे और फिर बाद में नहीं गए, उनको जहाँ अच्छा लगा। लेकिन, अ, एक चीज जरूर है कि ये अधिकार जो हमें विदेशों में आने का मिला, वो केवल एंड केवल संविधान की वजह से मिला। जो आपने प्रस्तावना पढ़ी कि भारत के सारे लोगों के लिए इक्वालिटी, लिबर्टी, फ्रेटर्निटी और जस्टिस, इसका मतलब यह है कि संविधान लागू होने से पहले ये चीज़ें हमारे पास नहीं थी। भले हमारे पास बहुत सी मानताओं की, संतों, महंतों, पीरों, फकीरों की बहुत बड़ी एक बटालियन थी, लेकिन किसी के सामने, हमारे सामने ये कभी अधिकार हमें नहीं मिला कि इक्वालिटी मिले, लिबर्टी मिले, फ्रेटर्निटी मिले और जस्टिस मिले। इसीलिए शायद हम भारत को छोड़कर बाहर विदेशों में आने के लिए मजबूर हो गए। अगर ये सारी चीज़ें हमें भारत में ही मिल जाती और हमारे लिए ये सारे जो सुविधाएं हमें जहाँ विदेशों में मिल रही हैं, जो भारत में मिल जाती तो हमें भारत में विदेशों में आने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब जो लोग यहाँ आए हैं, जो समस्याएं मैं यहाँ हमारे आज सामने हैं विदेशों में, उससे भी मैं एक और लियो टॉलस्टॉय की एक कोटेशन है, मैं कोट करता हूँ, वो भी इंग्लिश में है, मैं हिंदी में करता हूँ कि मैं एक आदमी की पीठ पे चढ़ा हुआ हूँ और उसको अपने बोझ से, वेट से क्रश किए जा रहा हूँ। वो चिल्लाता है, चीखता है, और मैं उसको भी और देखने वालों को भी ये विश्वास दिला रहा हूँ कि मैं इसका बोझ कम करना चाहता हूँ, लेकिन इसकी पीठ के ऊपर से उतरे बगैर। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि जब आप पीठ से नहीं उतरेंगे तो उसका बोझ बोझ कैसे कम होगा। तो ये ब्राह्मणवाद जो हमारी पीठ के ऊपर चढ़ा हुआ है, जिसने हमारे सदियों से हमें पंगु लगा के रखा हुआ है, इसको लेकर हम विदेशों में भी अपने साथ आ गए। इसीलिए आज जहां भी आकर हम उस क्वालिटी को जिसको हम जहां जिसका आनंद हम जहां ले रहे हैं, वो अपने लोगों के बीच, जिन लोगों को हम पीछे छोड़ आए हैं, उनके बीच भी ऐसी सुविधाएं मिल सकें। मुझे याद है कि जब मैं पहली बार यूके की धरती पे पांव रखा था, तो यूके की धरती के की जो होस्ट कम्युनिटी थी, उसके लिए जितनी भी सुविधाएं थी यूके में, जैसे फ्री एजुकेशन है, फ्री सोशल सिक्योरिटी है और फ्री हाउसिंग थी, अगर आपके पास हाउस नहीं तो आपको हाउस मिलता था, और बहुत सी जो जहाँ थी सुविधाएं थी, हेल्थ केयर फ्री थी, वो सारी की सारी मुझे वह पाँव रखते ही मिल गई। तो मुझे एहसास हुआ कि मैं बहुत बड़ी एक सभ्य सोसाइटी के बीच आ गया हूँ।
और लेकिन जहाँ आकर भी मैं देखता हूँ कि मेरे लोगों की जो मानसिकता है, जो गुलामी है, वो वैसे की वैसे ही पचास साल से ज़िंदा है, जैसी मैं पहली बार जहाँ लेकर आया था। तो इस गुलामी को कैसे छोड़ें? हमने बहुत से संगठन, बाबा साहब Ambedkar का प्रचार प्रसार बहुत सा अपने लोगों के बीच में किया, लेकिन उसके साथ साथ मुझे ये भी महसूस होता है कि जितना प्रचार हमने अपने लोगों को इस गुलामी से आज़ाद कराने के लिए किया और बाबा साहब के प्रयास को उनको याद दिलाने के लिए किया, उससे कहीं ज़्यादा हमारे दुश्मनों ने, हमारे जो हमें गुलाम बना के रखने वाले लोग हैं, उन लोगों ने किया और उसका असर इतना हुआ कि आज मेजोरिटी मेरे लोग यहाँ अपने अपने मंदिर बनाकर मंदिरों में घुसे हुए हैं और वो अपनी अपनी जाति का मंदिर है। हम बाबा साहब के Ambedkar के समय जब इकट्ठे होते थे तो सारे जातियों के लोग इकट्ठे हो जाते थे। आज हम जब अपनी अपनी जाति के मंदिर में जाते हैं तो हम एक एक वर्ग के या एक जाति के होकर रह जाते हैं। इसीलिए हम, मेरा अपना विश्वास ये था कि अगर बाबा साहब Ambedkar को हम समझेंगे तो हम ग्लोबलाइज हो जाएँगे। अगर हम जाति की व्यवस्था में जुड़े रहेंगे तो हम लोकलाइज हो जाएँगे, एक लोकल छोटे से एरिए। और बाबा साहब Ambedkar से जो कुछ मैंने ये सीखा था कि बाबा साहब Ambedkar ने जब अपना संघर्ष चालू किया था तो बाबा साहब के सामने तीन बहुत बड़ी समस्या थी। एक तो कि भाई जो बाबा साहब से पहला संघर्ष महात्मा ज्योतिराव फूले जी ने किया, वो लोकलाइज रह गया और वो लोकल एरिया में रह गया, लोकल रह गया। दूसरा कि जो लोग दूसरे स, अपने संगठन थे सारे, जैसे नमो शूद्रा थी, फिर अपने इसमें पंजाब में हमारे थे मंगूवाल मुगवालिया एक चला रहे थे जैसे आद धर्म मूवमेंट, और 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 भी कई मूवमेंट्स जो थी जैसे यूपी में थी, इन सभी को लोकलाइज को बाबा साहब Ambedkar सोचते थे कि ये क्यों नहीं बढ़ सकी आगे, इसलिए कि ये लोकलाइज रह गई। अगर इनको मैं आ, इनके अंदर कम्युनिकेशन और कोऑर्डिनेशन पैदा कर दूं तो ये एक सारे भारत की एक मूवमेंट बन जाएगी, जो बाबा साहब ने लेटर आकर किया। इसीलिए बाबा साहब Ambedkar से ये मैंने सीखा कि अगर हमें अपना आ, अपनी शक्ति, अपनी अपने नंबर का इस्तेमाल करके, अपनी शक्ति का इस्तेमाल करके, अपनी लिखत पढ़त का जो भी बाबा साहब ने अधिकार हमें कॉन्स्टिट्यूशन में दिए हैं, उनका इस्तेमाल करके अगर हम अपने लोगों के साथ खड़े हो जाते हैं, खास करके मैं एनआरआईज को कहता हूं कि भाई जो मेरे एनआरआई साथी हैं, अगर वो चाहते हैं कि हमने, मैं ये बात मानने को तैयार हूं कि जो एनआरआईज हैं, खास करके मैं पंजाब से आया हूं, उन्होंने बहुत सा पैसा रिमिट किया वापस अपने परिवारों को, अपने पॉलिटिकल, जिनको पॉलिटिकल कोई अलायंस था तो उन्होंने पॉलिटिकल को किया, किसी ने सामाजिक को किया, लेकिन वो सारे छोटे छोटे संगठनों को हम पैसा देते रहे, उनके उनको बढ़ावा करते रहे, अपने परिवारों को भी बहुत लोगों ने अपने अपने परिवार तो सुधार लिए, लेकिन संविधान के अंदर जो अधिकार थे, अगर हम उनके ऊपर ये कंडीशन लगा देते कि आपको हम पैसा तो वापस भेज देंगे, आप सबसे पहले इसका इस्तेमाल एजुकेशन के लिए करेंगे और एजुकेशन के साथ साथ अपने महापुरुषों की जो लड़ाई है उसको जिंदा रखने के लिए, हमारा जो सही इतिहास है उसको जिंदा रखने के लिए करेंगे, तो वो बच्चे जो ब्राह्मणवाद की चुंगल में नहीं फंसते। लेकिन अब जो हो गया वो तो हो गया। अभी हमारे सामने जो मुझे दिखाई दे रहा है कि जो देश में और विदेश में लोग जुड़े हुए हैं, कि अगर सारे लोग हमारे इस चीज को मान रहे हैं, आज के पिछले सत्तर साल में हमें जो संविधान ने दिया वो धीरे धीरे हमारे हाथ से निकलता जा रहा है, जैसे रेत मुट्ठी से निकलती जा रही है, ऐसे बहुत सारे अधिकार निकलते जा रहे हैं। मैंने खुद अपनी बात करूं तो मैंने सबसे पहले जहां बाबा साहब Ambedkar के प्रति एक सेंटनी बनाई गई जिसमें पाँच साल बहुत से लोगों ने काम किया, मैं भी पांच मेंबरी सेंट्रल कमेटी का मेंबर था, वो सारे लोग जिंदा हैं आज भी। हमने विदेशों में बाबा साहब के नाम को बहुत बड़े पैमाने पर प्रमोट किया और प्रमोट ही नहीं किया, बाबा साहब को समझाया। बहुत सी संस्थाएं थी जैसे यूएसए में थी, कनाडा में थी और कई यूरोपियन कंट्री में थी, उनकी एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई, उनकी एक बहुत बड़ा एक नेटवर्क हमने बनाया, जिससे आज मुझे कहते हुए खुशी हो रही है कि 1988 में हमने पहली बार आठ बाबा साहब की राइटिंग एंड स्पीचिंग के वॉल्यूम यूएनओ में दिए थे और उन्नीस सौ अपने 2016 में उसी यूएनओ ने बाबा साहब Ambedkar के ऊपर, उसके जन्मदिन के ऊपर यूएनओ में प्रोग्राम रखा, द फर्स्ट एवर इंडियन जिसके ऊपर यूएनओ ने बाबा साहब के ऊपर प्रोग्राम रखा। तो अगर हम प्रयास करें तो ऐसे काम हो सकते हैं। इसी तरीके से बाबा साहब का जो घर था वो हमने 2002 में नो नाइनटीन में हमने उसको आ, देखा, समझा और उसके ऊपर अपना अधिकार जमाने के लिए कि हाँ हम बाबा साहब को जानने वाले लोग कहते हैं कि इसमें बाबा साहब रहे, तो हमने वहाँ एक प्लॉक लगाया, क्योंकि हमारे अंदर खरीदने की तो हिम्मत थी नहीं। वो प्लॉक लगाया जिस प्लॉक का सहारा लेकर महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने, और मुझे लगता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट में भी शायद उसकी आ, आ, कुछ मदद करी होगी। वो नाइनटीन सॉरी नाइन <laughs> आखिर 2007 में आ, ये मता पास हो गया कि भाई वो घर खरीदा जाएगा, और 14 में वो घर खरीद लिया, और 15 में मोदी जी, 16 में 1916 में मोदी जी ने उसका उद्घाटन किया। आज बहुत बड़ा उसमें म्यूजियम है। तो ये काम मुट्ठी भर लोग थे करने वाले, लेकिन इस इन चीज़ों में हम कामयाब हो गए। आज मैं उन सभी एनआरआईज को कहता हूँ कि अगर आप हमारे साथ, अगर इस संघ के साथ मैं आई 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 करता करता जब से जब मैं संघ के साथ जुड़ा हूँ, समण संघ के साथ जुड़ा हूँ, तो मैं बी कहना सीख गया हूँ। मैं बी कहना ही सीख नहीं गया हूँ, मैं बी संघ का एक मेंबर हो गया हूँ। आज मुझे इस चीज़ के ऊपर फख्र है कि भाई बहुत सारी संस्थाओं में मैंने काम किया, bamcef में काम किया, आवाज़का में काम किया, अभी अभी मेरे साथी जो बता के गए हैं, मैंने सभी इन चीज़ों, इन इन लोगों, मूल निवासी संघ में मैंने काम किया। इनसे मुझे एक बहुत बड़ी उम्मीद थी कि ये लोग जो हैं, ये जितनी बड़ी बड़ी बातें करते हैं उसके ऊपर कुछ ना कुछ तो पूरा उतरेंगे। लेकिन मुझे आज जब मैं उनका रिव्यू करता हूँ, उनकी तरफ वापस मुड़ के देखता हूँ, तो इसमें कोई शक नहीं है कि संगठन सारे सारे अच्छे चल रहे हैं। और अभी अभी मेरे साथी ने कहा था कि भाई bamcef के संगठन चाहे ज़्यादा हो गए हैं, वो एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं। मैं मेरा उनसे कहना है कि अगर हम एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं तो एक ही मंजिल है हमारी, तो हाथ मिलाकर एक साथ चलने में हमें क्यों दिक्कत हो रही है? इसका मतलब हमारी ईगो, हमारा अहंकार, हमारी मूर्खता उसके बीच में आ जाती है, इसीलिए हम इकट्ठे नहीं हो पा रहे। तो मैं आप लोगों के के बीच में ये आप खास करके मैं एनआरआईज को, एनआरआईज इतने जुड़ नहीं पा रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रही कि एनआरआईज को भी ये मैं समझाना चाहता हूँ कि अगर ब्लैक लाइव्स मैटर जैसी मूवमेंट हम विदेशों में खड़ी कर दें, जो सारी हमारी समस्या को ग्लोबलाइज कर दे, तो मुझे लग रहा है कि हमारे ऊपर जो हो रहे अत्याचार, अट्रोसिटीज, या हमारे जो अधिकार छीने जा रहे हैं, योजना बना के छीने जा रहे हैं, या हमें मूर्ख बना के छीने जा रहे हैं, वो सारे के सारे संविधान के बीच लिखे हुए अधिकार हमारे रुक जाएंगे और हम आने वाले अपने बच्चों के लिए एक बहुत उज्जवल भविष्य छोड़ के जाएंगे। वरना कोई मंदिर मैंने आज तक क्रांति करते नहीं देखा। मैंने अ, जो साउथ अफ्रीका की पार्टाइट पार्टाइट मूवमेंट थी उसको भी मैंने बहुत करीबी से देखा, और जो ब्लैक लाइव्स मैटर की मूवमेंट थी जो पिछले साठ सत्तर सालों से चलती आ रही उसको भी देखा। इन दोनों को बीच में जब तक उन लोगों ने अपनी ताकत को इकट्ठा करके इस्तेमाल नहीं किया, उनको कुछ भी हासिल नहीं हुआ। इससे मुझे एक सबक सामने दिखाई दे रहा है कि अगर हम लोग भी अपनी ताकत को इकट्ठा करें, अपनी जाति धर्म जो छोटे छोटे जो हमने भरम पाल रखे हैं, इनको अगर हम असाइड कर दें और एक ही अपना मकसद रखें, एक ही अपनी प्रायोरिटी रखें कि हमें संविधान बचाना है, संविधान के अंदर अंतर्गत जितने भी हमारे अधिकार हैं वो बचाने हैं और उसके लिए हमें इकट्ठे होना है, जुड़ना है, जुड़कर अपनी ताकत बनानी है, ताकत बनाकर अपनी आ, आ, ताकत से अपने जो अधिकार छीनने। बाबा साहब कहा करते थे कि अधिकार जो हैं वो भीख में नहीं मिलते, अधिकारों को लिए आपको लड़ना पड़ता है, छीनना पड़ता है। तो बाबा साहब ने बहुत सारे रास्ते हमें बताए हैं। बुद्ध धर्म एक ऐसा रास्ता है जिसमें बाबा साहब सोचते थे कि अगर बहुत सारी जातियों में बटे हुए लोग, बहुत सारी मानताओं में बटे हुए लोग अगर बुद्ध धर्म के एक झंडे के नीचे आ जाएंगे तो जैसे छोटे छोटे नाले, नदियां, गंदे साफ, वो जब वो समुद्र में जाकर मिलते हैं तो वो अपनी पहचान छोड़ जाते हैं, वो फिर वो समुद्र ही कहते हैं। इसीलिए बुद्ध धर्म के सागर में जब ये छोटी छोटी जातियों के, वर्गों के और छोटी छोटी मानताओं वाले लोग बुद्ध धर्म में आ जाएंगे और बुद्ध धर्म में आते ही ये buddhist कहना शुरू होंगे, इनकी एक आइडेंटिटी हो जाएगी, एक पहचान हो जाएगी, एक लड़ाई हो जाएगी, एक ताकत हो जाएगी, जिसका सहारा लेकर ये अपना राज संभाल सकते हैं। मुझे ये कहने में भी दिक्कत नहीं कि भगवान बुद्ध ने अपना विचार इस्टेब्लिश किया, जिसको आज हम बुद्ध धर्म कहते हैं, वो एक ऐसा विचार था जिसमें इक्वालिटी, लिबर्टी सब और फ्रेटर्निटी, एक भाईचारा छुपा हुआ था, जिसके बलबूते पे आकर आगे हमें राज सत्ता मिली। महाराजा ashok, चंद्रगुप्त मौर्य जो भी है, ऐसे ही बाबा साहब सोचते थे कि ऐसी ही अगर धर्म के प्रचार प्रसार में और विचार में हम सारे बंध जाएँगे, एक जैसा सोचेंगे, एक जैसा हम काम करेंगे और अगर हम अपनी ताकत का इस्तेमाल करके बाबा साहब ने वोट का अधिकार दिया हुआ, हमें चाकू छुरी बंदूक तो उठाने की ज़रूरत भी नहीं है आज। अगर हम उस वोट का इस्तेमाल करके अपनी राज सत्ता पैदा कर सकते हैं तो जो भी लोग ये समझते हैं कि हमें अपने दुखों का, अपने ऊपर होने वाले अत्याचारों का, अपने खुसे जा रहे सारे अधिकारों का अगर उनको चिंता है तो उनको प्रायोरिटी अपनी एक संग एक संग एक संग में इकट्ठे होकर काम करने की है। और श्रमण संघ जहाँ मैं देख रहा हूँ कि जहाँ कोई जाति का विश्लेषण नहीं होता, जहाँ कोई वर्ग का नहीं होता, कौन के किस एरिया से कोई पंजाबी है, कोई गुजराती है, महाराष्ट्र है, जो हरियाणा है, यूपी है, ये सब एक संघ में एक ताकत में बंद कर आ, हमारे सामने आ रहे हैं। ऐसा ही अगर हम bamcef के लोग भी और मूल निवासी संघ के लोग भी, आवाजका के लोग भी, मैं तो जितने भी ग्रुप्स में गया हूँ जिनके साथ मैं पिछले तीस पैंतीस साल से काम कर रहा हूँ, मैं उन सभी को हदायत करता हूँ कि आप अगर आप आप अपनी प्रायोरिटी ये कर लें कि हमें भारत के संविधान में एक एक अंकित जो हमारा अधिकार है उसको बचाना है, उसको बचाने के लिए आप किसके आगे खड़े हैं, किसके पीछे खड़े हैं, किसके दाएँ खड़े हैं, किसके बाएँ खड़े हैं, हमारी मंजिल एक है, हम सारे उसी मंजिल पे जाकर इकट्ठे हो जाएँगे। और जिस दिन हमारी ये ताकत आ, हमारे दुश्मन देखेंगे तो वो संविधान को पूरे का पूरा रिवर्स कर देंगे, कोई भी उसमें से चीज़ हमारे से छीनेगी नहीं। इन्हीं बातों के साथ मैं ज़्यादा ना कहते हुए, क्योंकि मैं चाहूँगा कि एक्चुअली जो भारत के कॉन्टेक्ट में जो कंसेप्ट है वो सुधीर राज जी कहें कि उनकी बहुत मास्टरी है, उनकी लैंग्वेज बहुत अच्छी है और उनके समझाने का तरीका मेरे से बहुत ज़्यादा है। मैं तो अपने बिजनेस में बहुत कई बार उलझा रहता हूँ, लेकिन उनके पास इतना ज्ञान है। मैं उनको अगर ये कह दूं कि बुद्ध धर्म में तो ज्ञान <laughs> गुरु ज्ञान ज्ञानी को कहते हैं जो सबसे ज़्यादा ज्ञानी होता है, लेकिन बाकी धर्मों में तो ऐसे है कि भाई किसी ने भगवे कपड़े भी डाल लिए, वो चाहे कुछ जानता है चाहे नहीं जानता, तो हम उसके चरणों में गिर जाते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि भाई मैं अगर अपना गुरु कहूँ सुधीर जी राज को तो मैं कोई छोटी बात नहीं कह रहा, मैं कोई उनको प्रशंसा नहीं कर रहा, वो मेरे गुरु हैं, मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा, खास करके बुद्ध धर्म के बारे में मैंने बहुत कुछ सीखा है। और मैं समझता हूँ कि अगर इस संघ के लोग इस ग्रुप से जुड़ जाएं और उनसे ये भी सीख लें तो हम बहुत जल्दी अपनी मंजिल पा जाएंगे। और जिस दिन आ, सारे इकट्ठे होकर हम अपनी हिम्मत दिखाएंगे तो ब्राह्मण कितनी भी दीवारें ऊंची कर दें, ये बहुजन का सैलाब उसको गिरा देगा। इन्हीं शब्दों के साथ, इसी उम्मीद के साथ, इसी आशा के साथ, इसी विश्वास के साथ कि आप लोग इस श्रमण संघ में इकट्ठे होंगे, अपनी जाति को छोड़कर, अपने धर्म को, अपने अपने सारे मानताओं को छोड़कर एक ही हम प्रायोरिटी लेके चलेंगे कि हमें अपने संविधान को बचाना है, संविधान में छुपे हुए सारे अधिकारों को बचाना है, और वो आज अपने लिए नहीं और आने वाले बच्चों के लिए और उनके बच्चों के लिए भी हमें अपने संविधान को बचा के रखना है। इन्हीं शब्दों के साथ आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय भीम, नमो बुद्धाय, जय भारत, जय संविधान।
बहुत बहुत साधुवाद बहल साहब आपका, बहुत बढ़िया आपने समझा, बहुत अच्छा कंसेप्ट दिया आज का
बहुत बहुत साधुवाद।
साधु साधु
आपने, साधुवाद।
साधु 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 बहल sir.
साधु।
Thank you, thank you
पहल साहब, सुधीर जी को मैंने पंद्रह साल पहले भंते घोषित किया था,
जी।
तो आज आपने उसको, आप उसने और मोहर लगा दी, इसलिए उनको ना भंते का ची-, चीवर पहना देते हैं सारे मिलकर।
नहीं, भंते का चिबर वो नाम भी पहने, उनके अंदर जो शिक्षा का एक या समझाने का या मतलब अपनी बात को इस्टेब्लिश करने का जो एक तजुर्बा है, जहाँ एक उनके पास जो एक क्वालिफिकेशन है, वो भंते जी से भी मैं तो बहुत भंते, हजारों भंतों को <laughs> इंडिया में भी मिलता हूँ। मुझे कई बार भंते जो हैं वो भंते कम भोजन भंते ज्यादा लगते हैं कि वो भोजन खाने के लिए कि उनको भोजन मिलता रहे, इसी के लिए उन्होंने वस्त्र पहन रखे हैं। और बहुत से तो भंते बुद्ध धर्म को डिस्ट्रॉय करने के लिए आए हुए हैं, मुझे बहुत बहुत बड़े मैसेज आते हैं।
नहीं, वो ठीक है, लेकिन, लेकिन बुद्ध, बुद्ध को भी भंते कहा गया है, तथागत बुद्ध को भी भंते कहते थे।
लेकिन जी मैं भंते कह देता हूँ, आप अगर आपको ये खुशी मिलती है तो मैं Sudhir Raj जी को भंते कह देता,
नहीं, मुझे नहीं, मैं भंते, भंते का, भंते का रुतबा हमारे, हमारे ऊपर, हमें उसमें है, वो कैसे है, लेकिन भंते का हमारे ऊपर जो है ना बहुत बड़ा, भंते का बड़ा आदर करते हैं हम लोग।
बिल्कुल करते हैं, ऐसी नहीं है।
हाँ नहीं।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि sangha शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि sangha शरणं गच्छामि।
साधु साधु।